हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel CookingwithBhabhiji hashtag Vandana singh में आपका स्वागत है। आज हम Jaunpuriya Style Stuffed Aloo का पराठा बना लेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पर तीन से चार कटोरी गेहूँ का आटा लिया है और एक चम्मच नमक, एक चम्मच मैंने यहाँ पर अजवाइन ली है और दो से तीन चम्मच यहाँ पर हमने रिफाइंड ऑयल लिया है। तो चलिए अब हम आटे को गूंथने का प्रोसेस शुरू करते हैं। आटे में हम सभी चीज़ों को डाल देंगे। यहाँ पर हम आटे में जब तेल डाल रहे हैं तो इस तेल डालने की प्रक्रिया को मोयन देना कहते हैं। तो इससे जो हमारा पराठा है वो और भी ज़्यादा खास्ता बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर हम देखिए सभी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। तेल में और आटे को एकदम अच्छे से मिक्स करने के बाद हम पानी डालते हुए, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम आटे को गूँथ लेंगे। यहाँ पर देखिए आटा हमने गूँथ लिया है। अब हम 10 मिनट के लिए आटे को रेस्ट करने के लिए रख देंगे साइड में। आगे हम चलिए आलू का मसाला बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एकदम फ्रेश हरी धनिया ली है और यहाँ पर मैंने पाँच से छः हरी मिर्ची ली है। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने 20 से 25 लहसुन लिया हुआ है। अब हम इन तीनों को मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे और एकदम बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने 10 से 11 उबले हुए आलू लिए हैं, जिसका छिलका मैंने उतार लिया है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच हल्दी ली है और एक चम्मच नमक लिया है। नमक आप अपने स्वादानुसार ले सकते हैं। और यहाँ पर जो मैंने मिक्सर ग्राइंडर में पेस्ट तैयार किया था उसे भी हम साइड में रख लेंगे। तो चलिए फटाक से हम आलू का मसाला बना लेते हैं। गैस पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और यहाँ पर मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और जो हमने धनिया, मिर्ची और लहसुन का पेस्ट तैयार किया था उसे हम डाल देंगे। मसाले को डालने के बाद हम एक बार मसाले को अच्छे से चला लेंगे, तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को यहाँ पर हमने अच्छे से चला लिया है। अब हम इसमें नमक और हल्दी डाल देंगे। इसके अलावा हमें कोई भी मसाला इसमें यूज़ नहीं करना है। तो हम हल्दी और नमक को भी यहाँ पर अच्छे से मसालों में मिक्स कर लेंगे और हम थोड़ी देर के लिए मसालों को ढककर पकने देंगे, जिससे कि मसाले जो हैं अपना अच्छे से तेल छोड़ दें और मसाले में जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर मैंने ढक्कन लगा दिया है और पाँच से दस मिनट के लिए मैं ढक्कन को लगे रहने दूँगी। और यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को लो और मीडियम के बीच में रखा है। यहाँ पर हमने ढक्कन को हटा लिया है और देखिए मसाले ने बहुत अच्छा तेल छोड़ दिया है, मतलब कि मसाला हमारा पक चुका है। तो दो मिनट के लिए इसे हम और पकने देंगे और मसालों को यहाँ पर मैंने एक बार अच्छे से चला लिया है। दो से तीन मिनट तक हमने मसालों को देखिए यहाँ पर अच्छे से भून लिया है।
यहाँ पर हमने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा था और यहाँ पर देखिए हमने जो उबले हुए आलूओं को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहे तो मैशर से मैश कर सकते हैं, और लेकिन मैंने यहाँ पर छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसे हम मसालों में मिक्स कर देंगे और अच्छे से चला लेंगे आलूओं को। यहाँ पर देखिए सभी आलूओं को मैंने मसालों में अच्छे से मिक्स कर लिया है। आलूओं को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट तक आलूओं को थोड़ा सा मसालों में पकने के लिए छोड़ दिया था। यहाँ पर मैंने देखिए दो से तीन मिनट के बाद ढक्कन हटा लिया है और मसाले जो हैं वो आलू में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और एक प्लेट में हम आलूओं को निकाल लेंगे। आलूओं को ठंडा होने के लिए इन्हें फ़ैन के नीचे रख देंगे। 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। आलू जो हमारा है वो ठंडा हो चुका है। अब हम हाथों से आलूओं को दबाते हुए इन्हें मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसे मैशर से भी मैश कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर हाथों का यूज़ किया है। आलू का मसाला बनकर तैयार हो चुका है और यहाँ पर हमने जो आटे को सेट करने के लिए रखा था वो भी अच्छे से फूल चुका है। तो यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है, ब्रश ले लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं पराठा बनाना। तो यहाँ पर हम फ्राई पैन को रख रहे हैं गैस के ऊपर और इसकी फ्लेम को अभी हमने लो रखा है। तो चलिए अब इसको प्री हीट होने देते हैं और फटाफट से हम आलू का पराठा बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लोई बना ली है और लोई को थोड़ा कटोरी के शेप में बनाते हुए अपने आलू के मसाले को भरते हुए हम देखिए चारों तरफ़ से घुमाते हुए दबा रहे हैं। इस मसालों को हाथों से दबाते हुए अंदर ढकेल रहे हैं और यहाँ पर देखिए हम इसको बराबर से लोइयों को घुमा घुमा कर इसका हम मुँह बंद कर दे रहे हैं और एक्स्ट्रा आटा मैं यहाँ पर साइड कर दे रही हूँ क्योंकि वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता आटे के ऊपर ऐसे रहता है तो। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो आटे का लोई है वो बनकर तैयार हो चुकी है। तो हम इसे अब बेल रहे हैं और बहुत ही सॉफ्ट हैंडेड इसे बेलना है आपको और बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। आ, हमने एकदम मीडियम साइज़ का इसे रखा, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, बहुत ज़्यादा पतला नहीं। तो यहाँ पर हम अब फ्राई पैन के ऊपर पहले से थोड़ा सा तेल लगा दे रहे हैं और पराठे को हमने फ्राई पैन के ऊपर डाल दिया है। अब एक साइड से हमारे पराठे को अच्छे से हम थोड़ा सा सिकने देंगे। तो यहाँ पर देखिए एक साइड से हमारा सिक चुका है तो हम अब उसको पलटी कर चुके हैं। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लगा दिया है इसके ऊपर, आप चाहें तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों साइड मैंने रिफाइंड ऑयल लगा दिया है और थोड़ा सा दबाते हुए हम पराठों को फुला रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो पराठा है वो अच्छे से फूल रहा है, मतलब कि आटा हमारा जो है वो परफेक्ट हमने गूथा था। और मोयन देना बहुत ज़रूरी है, आप मोयन ज़रूर दें आटे को, जिससे कि पराठा जो है वो बहुत ज़्यादा खास्ता बनता है। तो आप इस पराठे को ज़रूर ट्राई करिएगा। बिल्कुल जौनपुरिया स्टाइल में मैंने ये पराठा बनाया है।
मैंने पराठे को हरी धनिया की चटनी के साथ परोसा है। आप चाहे तो ठंडी ठंडी दही के साथ भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको हमारा जौनपुरिया स्टाइल आलू का पराठा पसंद आता है तो LIKE, SHARE, Subscribe करना ना भूलें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ जिससे कि हमारी वीडियो की ऑल नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। CookingwithBhabhiji hashtag Vandana Singh की वीडियोस देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद।